लाटली फाउंडेशन के राजे उपाधेक्ष निर्मला राजपूत एवं जीला कारी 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 अध्यक्ष रेखा विष्ट एवं सदर मंडल अध्यक्ष रीना ठाकुर के सिंख तत्वा बदान में उपाधेक बिलास्पो राजेश्विल गुल के माधिम से मुक्य मंद्री जैराम ठाकुर को ग्यापन प्रेशित किया गया ग्यापन में मांग की गई कि स्वास्ते वाग में बैश्विक महामारी करोने जंबंदित स्वास्ते उकर्णों एवं पीपीई किट खरीद में हुए भ्रस्टचार प्रकरण की सीबी आई जांच करवाई जाए ग्यापन मे लिखा गया है कि मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर करोनो बैश्विक महामारी के दुरान आपके दोरा के गए प्रयास बहुत ही सराहनी रहे हैं आपने दिन रात प्रदेश की जनता को बहतर सुभिदा देने के लिए आप हमेशा तत्वर रहे हैं मुख्यमंत्री बैश्विक महामारी करोना के दुरान परतीक बर्ग ने चाहे बे बूढ़े बच्चे नोजवान रोजगार बिरोजगार हो चाहे कोई पेंचिन करता हो उन्होंने सब ने करोना बैश्विक महामारी के दुरान अपनी हैसियत के अनुसार चीफ मिनिस्टर रि पीई किट खरीद में बहुत बड़ा घोटाला उजागर हुआ है और ये घटना देव भूमी हिमाचल को पूरे देश में शरमशार करने बाली है जिसके चर्चा पूरे देश में हुई है स्वासिर बाग के इस घोटाले में स्वासिर निदेशक ब नेता का जो ओडियो वायर हुआ है जिसमें 5 लाग रुपए की रिश्वत स्वासिर निदेशक को देने की बात हुई है उससे पूरे देश भर में संसनी फैल गई है तता ये घोटाला परदेश की जनता के समक्स उजागर हुआ है बैश्विक महामारी करोना के दुरान इस प्रकार के घोटाले की प्रदेश आपसे मांग करती है कि इस स्वास्ते विभाग में हुए पूरे प्रकरण की CBI जांच करवाई जाए ताकि आरोपियों को एक कड़ी से कड़ी सजा मिले साथ में आरोपियों के पीछे चाहे कोई नेता बड़ा हो या छोटा हो उसके उपर भी कड़ी से कड़ी क बहुत उमीदें हैं आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि स्वास्ते विभाग में हुए घटालों की CBI जांच जरूर करवाएंगे ब्रश्टशार के मामलेक में CBI चांच की मांग की है